स्वागत है आपका Mechanical Educational Forum में। आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सुबह का समय है, चिड़िया भी चहचहा रही है, है ना, और धूप भी आ गया है। ठंडे में धूप आ जाए सुबह तो मज़ा ही कुछ और है। तो आज आप पढ़ेंगे डिज़ाइन ऑफ की के बारे में, है ना। देखेंगे कि की की हम डिज़ाइन कैसे करते हैं। तो पहले देखिए, अगर ये कोई शाफ्ट है, ये कोई हब है या फिर व्हील है, कुछ भी है, इसको रोटेट करवाना है आपको शाफ्ट से। तो आपने किया क्या, इसमें की लगा दिया, इसको ऊपर फिट कर दिया। और जैसे ही शाफ्ट रोटेट किया, ये फेल नहीं हुआ, ये भी फेल नहीं हुआ, आपका जो की था वही फेल कर गया। यहाँ पर फेल करने का मतलब टूटना नहीं है केवल, है ना। मान लीजिए कि वो टूटा भी नहीं है, लेकिन जिस पर्पस के लिए हमने लाया वो पर्पस पूरा नहीं हुआ, उसको भी हम फेल बोलेंगे। या फिर उसको कंप्रेस हो गया, थोड़ा सा लेंथ में उसकी इंक्रीमेंट आ गया, कुछ भी हो गया, जिस पर्पस के लिए मैंने इसमें लाया था इस काम को करवाने के लिए, वो काम अगर नहीं कर पाया तो वह फेलियर है। तो फेलियर अगर किस वजह से होगा, या फिर उसमें ज़्यादा टॉर्क लग गया, वो टॉर्क को बर्दाश्त नहीं कर पाया, वो टूट गया, है ना। लेंथ विड्थ या उसकी कोई थिकनेस जो है कम या ज़्यादा हो गई, जिस वजह से वो फिट नहीं आ रहा है इसमें। जब अगर फिट नहीं आ रहा है तो भी फेलियर है हमारे लिए। तो डिज़ाइन और की में हम यही पढ़ते हैं कि इसकी लेंथ, विड्थ, थिकनेस क्या हो, टॉर्क ये कितना बर्दाश्त कर जाए, और टॉर्क को हम निकाले कैसे, इसी के बारे में हम पढ़ते हैं डिज़ाइन ऑफ की में। तो इसमें हम केवल आपके संक के बारे में देखेंगे, है ना। तो ये थी की, की फेल ये क्यों करेगा, कैसे करेगा ये फेल। अब बात करते हैं कि ये फेल किस वजह से कर सकता है। तो ये दो तरह से फेल करेगा आपका, shear stress से और crushing या फिर उसको बोल लीजिए कंप्रेसिव स्ट्रेस से। देखिए, जब भी आप की की डिजाइन करें, की ही नहीं, आप कोई भी machine element है, जब आप उसको डिजाइन करेंगे ना, तो आपको पता होना चाहिए कि वो किस वजह से फेल करेगा, है ना। और जब वो फेल करेगा तो उसका कौन सा एरिया प्रभावित होगा, ठीक है। अगर ये दो चीज़ों को आप जान लेंगे तो आपका जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो जाएगा। डिज़ाइन आपको थोड़ा भी मुश्किल नहीं लगेगा, है ना। तो इसको आपको पता होना चाहिए कि वो फेल किस वजह से होगा और कौन सा एरिया होगा उसका जो प्रभावित होगा, इफेक्ट करेगा, कौन सा एरिया लेना है। तो पहले हम देखते हैं कि यह आपके शियर से कैसे फेल होगा। समझिए कि आपका कोई एक की है, मैं इसको यहीं पर बना रहा हूँ। ये की है एक, आप मेरे ड्राइंग पर मत जाइए, समझिए केवल मैं बताना क्या चाह रहा हूँ, है ना। फ्री हैंड से ड्राइंग है तो थोड़ी ड्राइंग थोड़ी ख़राब भी बन सकती है। ये कोई एक कंप्लीट की था, है ना। अब ये जैसे इस पे शियर आया, ये दो भागों में टूट गया। कैसे टूटा इसको मैं बताता हूँ अभी।
है ना, ये की था। एक मान लीजिए इसको छोड़िए अभी, ये एक रेक्टेंगल की था, जैसे इस पर शियर आया ये बीच से यहीं से टूट गया, यहीं से टूट गया, बीच से एक प्लेन आया, इसको ऐसे कर दिया, इसको ऐसे कर दिया। ये दो भागों में था, ऐसे था ये पहले ऐसे था, जैसे ही शियर फोर्स की वजह से ये फेल हुआ ये ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, ये ऐसे हो गया। तो इसका जो एरिया होगा आपका ये वाला एरिया होगा, ये वाला एरिया आपका शियर की वजह से फेल करेगा, ये वाला एरिया। और ये एल है, इसकी लंबाई अगर मैं एल लूँ, चौड़ाई को मैं अगर डब्लू लूँ और इसके थिकनेस अगर मैं टी लूँ, है ना, टी टी ई इसको इसको मिलाकर होगा टी, मैं यहीं पर लिख दे रहा हूँ कंप्लीट इसका टी, टी थिकनेस है, यहाँ पे ध्यान रखिए, थिकनेस है उसकी टी, एल है इसकी लंबाई, डब्ल्यू है इसकी चौड़ाई, है ना। तो कौन सा एरिया प्रभावित हुआ, ये वाला area, L into W, L into W, L into W, है ना। ये थिकनेस है, ये टी बाई टू हो जाएगा, ये भी टी बाई टू हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर केवल लिख दिया थिकनेस का टी है। तो एल इंटू डब्ल्यू आपका शियर की वजह से फेल होगा। तो क्या मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर shear stress, shear force, अगर फोर्स पर एफ लग रहा है, एफ अपन एरिया कौन सा, L into W, L into W. यहाँ से एफ की जो वैल्यू होगी वो होगी tau into L into W, है ना। इसको मैं इक्वेशन वन दे रहा हूँ। एक इक्वेशन और है, आपने पढ़ा होगा टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, force into R, force into R, है ना, फोर्स इंटू आर। इसको मैं लिख सकता हूँ force into D by two, है ना, डी बाई टू मैं लिख सकता हूँ। तो यहाँ से जो फोर्स का फॉर्मूला आएगा, एफ का फॉर्मूला, वो क्या होगा, two T upon D. Equation number दो हो गया आपका। यहाँ भी एफ है, यहाँ भी एक है, यानी दोनों इक्वेशन को मैं बराबर कर सकता हूँ, है ना। तो जो आपके पास आएगा two T upon D is equal to tau L W. यहाँ से जो टी की वैल्यू आएगी, टॉर्क की वैल्यू आएगी, वो होगी tau L W into D by two.
है ना, थोड़ा हाँ यहाँ है, ये आपकी टॉर्क की वैल्यू आ गई, यही आपका आंसर है कि अगर shear stress से अगर आपका फेल करेगा तो जो टॉर्क होगा आपका इतना होगा। जहाँ पर डी क्या है, डी क्या है, शाफ्ट का डायामीटर है, है ना। डब्ल्यू क्या है, की की चौड़ाई है, विड्थ है। एल क्या है, इसकी लंबाई है, और टी आपका shear stress है। तो ये शियर की वजह से ये फेल करा गया और इसका टॉर्क का फार्मूला ये आया। ये इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन करिए। अब हम देख लेते हैं कि crushing से कैसे फेल होगा। Crushing आपका कंप्रेसिव स्ट्रेस की तरह ही होता है, आपको पता होगा crushing क्या है, है ना, उसके डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे crushing एक स्ट्रेस है, shear stress की तरह ही, यह भी स्ट्रेस का ही टाइप है। Crushing क्या होता है, इसमें कंप्रेस होता है, कंप्रेसिव स्ट्रेस की तरह। उसको देखते हैं, मान देखिए यहीं पर देखते हैं डायग्राम में, यह बताता हूँ आपको, इसको भूल जाइए। ये आपका कंप्लीट की था। जब इस पर crushing होगा तो इसका आधा भाग जो था, ये तो था आपका शाफ्ट में, आधा भाग था आपका हब में, तो ये आधे वाले भाग जो है आपका crushing से फेल होगा, आधा वाला भाग, आधा वाला भाग आपका crushing से फेल होगा, है ना, ये वाला। तो इसका एरिया कौन सा हो जाएगा, L L into T by two. ये अगर इसकी थिकनेस टी है, थिकनेस अगर इसकी टी है तो आधा है तो टी बाई टू हो जाएगा, L into T by two, L into T by two, ये वाला होगा एरिया इसका crushing के कारण। ये तो शाफ्ट में था, ये भी आपका हब में था। जैसे ही शाफ्ट रोटेट किया, ये वाला जो पार्ट था ना वो कंप्रेस हो गया, कंप्रेस हुआ, इसकी वजह से crushing स्ट्रेस आ गया। अब वो जैसे ही आप फिट करेंगे आपको ये ढीला बैठेगा, ये टाइट नहीं बैठेगा, ये ढीला बैठेगा। अब तो ढीला बैठेगा तो क्या ये हमारे लिए सही है? नहीं है ना, ये failure है एक तरह का, हाँ बिल्कुल failure है। ये ढीला बैठेगा अब, तो ये फेल कर गया crushing से। अच्छा इसको भी निकाल लेते हैं हम, crushing से कैसे फेल होगा उसको भी देखते हैं। तो क्या मैं लिख सकता हूँ crushing stress sigma C equal to compressive force, अगर फोर्स आपका एफ है, है ना, तो एरिया कौन सा हो जाएगा, L into T by two, L into T by two. यहाँ से जो आपकी फोर्स की वैल्यू आएगी वो होगी क्या, L into T by two into sigma C. ये इक्वेशन इसको वन मान लीजिए और फिर आप टॉर्क का फार्मूला लगाइए, है ना, टॉर्क इज इक्वल टू, मैं इस, है ना, मैं यहाँ लिख लेता हूँ उसको, ये तो मैंने निकाला था पहले इक्वेशन में, मैं इसे कट कर देता हूँ। पहले मैं क्या, क्या निकाला था मैंने, torque F is equal to two T upon D, है ना, टू टी अपॉन डी, F is equal to two T upon T. इसको इक्वेशन दो मान लीजिए और दोनों के इक्वेशन को बराबर कर दीजिए। Two T upon D small D या फिर कैपिटल डी ही रहने दीजिए इसको, डी बाई टू। ये आपका आएगा टॉर्क का इक्वेशन। आपका जो की है और जब crushing होगा तो जो टॉर्क का इक्वेशन आएगा ये ये होगा, ये होगा आपका इक्वेशन। अच्छा, यहाँ पर जो डी क्या है, शाफ्ट का डायमीटर। पिछले केस में मैंने क्या लिया था, स्मॉल डी लिया था शाफ्ट का डायमीटर। आप भी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ना कन्फ्यूजन होगा। इसको डी कर लीजिए, स्मॉल डी कर लीजिए इसको, स्मॉल डी शाफ्ट का डायमीटर है ये, small D. Sigma C compressive stress, T इसकी थिकनेस है, एल इसकी लंबाई है, है ना। तो ये आपका जब crushing होगा तो टॉर्क का इक्वेशन ये आएगा। ये आपका था जब आपका shear stress से फेल होगा तो टॉर्क का इक्वेशन ये आएगा। यही दो यहाँ है इम्पोर्टेंट, इसके अलावा कुछ नहीं है, है ना। तो I think आपको समझ आ गया होगा कि ये जब फेल करेगा, जब हम डिज़ाइन करेंगे की की तो दो तरह से फेल होगा, shear stress से, crushing स्ट्रेस से, और उसका जो टॉर्क का इक्वेशन आएगा फाइनल इक्वेशन वो क्या होगा।